तो आज इस विए में हम बात करने वाले है के टी अमर्सी 200 की EMI और डाउन पेमेंट के वारे में सब कुछ बताएंगे कि कि आपको क्या गया डॉक्युमेंट सी है कितना आपको डाउन पेमेंट देना हुगा कितनी आपकी परमत की EMI है गी है सब कुछ इन डीटेल बात करने वाले मेरे नम है संगीत का ना आप देखे रहें थ्रॉटल 98 लेट स्टार्ट इस वीडियो सबसे पहले बात कर लेते हैं आपको फाइनांस कराने के लिए कौन-कौन से डॉक्युमेंट यह होते हैं बाइक जब भी आप फाइनांस कराने जाते हैं तो आपको दो साल की करेंट इयर की आई टी आर देनी होती है साथ में अकाउंट पर ही चेक देना होता है दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ देनी होती है मिनियम एज जो है फाइनांस कराने की बाइक वो है 21 साल अब बात कर लेते हैं कितना परसेंट तक आप रेट ओफ इंट्रेस्ट की तो 6.2 परसेंट पर आनम से लेकर 13 पर अनम फ्लाट तक रट आफ इंट्रेस्ट लगती है मिनिमम सैलरी कितनी होनी चाहिए अगर आपको भाइक खरीद नहीं है तो लगग-बग 15,000 रुपए प्रती महीना आपकी सैलरी होनी चाहिए अगर आप से finance करानी है बिना किसी ज़्यादा तकलीफ के अब यहाँ पर हम बात करते हैं RC 200 की on road price के बारे में तो 2,39,000 रुपीज अप्रॉक्सिमेटली on road price है KTM RC 200 की यहाँ पर अगर हम simple सा example ले तो अगर हमारी salary लगबग 15,000 रुपे है और अगर हम 85% तक का loan कराते हैं bike के उपर KTM RC 200 के उपर तो लगबग 2,3,000 रुपे का हम loan कराते हैं bike के उपर और लगबग 36,000 रुपे प्लस file charges की हम down payment देते हैं आपर अब जो loan amount है हमारा 85% का वो है 2,3,000 रुपे इस पर आपको 10% per annum rate of interest आपको flat लगबग लगएगा यहाँ पर अगर हम 3 साल का loan कराते हैं मतलब 36 महीने का loan कराते हैं तो आपकी जो पर मंद की EMI आएगी वो आएगी लगबग 7,331 रुपे लगबग 7,331 रुपे अगर आप 3 साल के लिए loan कराएंगे और यहीं अगर आप सब कुछ सेम रखके 5 साल का loan कराएंगे मतलब 60 महीने का अगर आप loan tenure कराएंगे तो आपकी पर मंद की EMI हैगी 5,075 रुपे मतलब 5,075 रुपे की आपको पर मंद की EMI देनी होगी अगर आप यहाँ पर 5 साल का loan कराएंगे KTM RC 200 का KTM RC 200 मेरे इसाब से काफी शांदार बाइक है इंडियन मारकेट में 2,39,000 लगबग इस बाइक का on-road प्राइस है और ब्रेक्स काफी बढ़िया है डूल चैनल लेब ये साथा है इस बाइक के अंदर जाना है अपने office जाना है तो आप ये बाइक ले सकते हैं पिलियन के लिए comfortable नहीं है ये बाइक पर उकाउस इसकी seat इतनी आदा comfortable नहीं है पाइक चलाने में बहुत बड़िया है अगर यहाँ engine की बात करें तो 199.5 cc का engine आता है 24.6 brake horsepower pump out करता है और 19.2 Nm of torque pump out करता है लगभग 33 km per litre का आपको ये bike miles दे देगी 6 gears बाइक के अंदर आते हैं और इस bike को service कराना बहुत आसान है service cost काफी कम है यहाँ पर जो हमें fuel tank देखने को मिलता है इस bike के अंदर 9.5 liters का fuel tank देखने को मिलता है और engine की बात करें तो smooth engine है gear shift काफी smooth है काफी refined engine है अच्छा power pump out करता है अच्छा यहाँ torque देखने को मिलता है तो यह बाइक चलाने में आपको बहुत मज़ा आएगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं साथ में आपको radiator अगरा भी देखने को मिलता है तो काफी बढ़िया cooling भी देखने को मिलती है बाइक के अंदर फ्रंट में हमें upside down suspension system देखने को मिलता है cornering में हमें बहुत यहाँ पर confidence देखने को मिलेगा और बहुत ही शांदार एक fared bike है motor gp inspired track focus looks आते हैं ktm rc 200 की और यह बहुत जो चेंव इस bike को आराम से चला सकते हैं मेरे इसाब से यह perfect value for money bike है अगर looks के इसाब से बात करें power के इसाब से बात करें पैसे के साब से बात करें तो मेरे इसाब से तो यह इसाब से वन वी most value for money bike in fared category in RCC category of the KTM bike so guys आज की वीडियो में था all about the EMI and down payment of the KTM RC 200 अगर आपको वीडियो पसंदा इस वीडियो को like जरू करेगा comment section में अपने thoughts अप जरू बेता कि आपको KTM RC 200 अच्छी लगती है की नहीं लगती है चैनल को subscribe जरू करिएगा यार मुझे motivation मिलती है इससे और आप क्या है family थोड़ी और बड़ी कर देते हो साथ में पेल अगन दमाना मुद बुलिएगा Instagram पे आप मुझे जरू फॉलो कर दीजेगा यहाँ पर आपको कोई भी कोईरी है तो आप DM करके मुझसे पूच सकते है throttle underscore night is management handle मिलते हैं आप से इस ऐसे exciting वीडियो में till then be happy and write safe, bye